हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वन विभाग के द्वारा जारी की गई नई वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। एसीएफ और एफआरओ के पदों पर नई भर्ती का आगाज़ हो चुका है। ऑल ओवर इंडिया वैकेंसी है, जिसमें 18 से 35 वर्ष आयु के बीच के लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। आप लोग बने रहें वीडियो के एंड तक, डिस्कस करेंगे संपूर्ण जानकारी को। सबसे पहले आपको बता देते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जो हमारा इंपॉर्टेंट डेट्स है उसमें जो हमारी वैकेंसी स्टार्ट हो रही है फॉर्म फिलअप होना, तो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है 29 जुलाई 2024 से, जिसके लिए लास्ट डेट निर्धारित किया गया है 10 अगस्त 2024 को शाम 5 बजे तक। जी हाँ दोस्तों, आवेदन की तिथि प्रारंभ हो रही है 29 जुलाई 2024 से और 10 अगस्त 2024 को शाम 5 बजे तक आप ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट कर सक माफ़ करें ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और एक दिन एक्स्ट्रा दिया गया यानी 11 अगस्त 2024 को शाम 5 बजे तक ही, ध्यान रखें रात के 12 बजे तक नहीं है, शाम 5 बजे तक ही आप ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट कर सकते हैं। एग्ज़ाम आपका होना है शेड्यूल के अकॉर्डिंग, शेड्यूल के अकॉर्डिंग आपका एग्ज़ाम होगा। एडमिट कार्ड जैसे ही अवेलेबल होगा उसके लिए हम आपको अलग से नोटिफाई कर देंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस में जनरल, ओबीसी और इकोनॉमिक वीक सेक्शन के लिए छः सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए डेढ़ सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, एक सौ पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप online debit card, credit card या नेट बैंकिंग के माध्यम से भी कर सकते हैं। Yes, we are talking about Jharkhand Public Service Commission JPSC, Jharkhand JPSC ACF and FRO recruitment 2024, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है zero three oblique zero four oblique two zero two three. ये जीरो चार अब्लिक दो हज़ार चौबीस के शॉर्ट डिटेल्स ऑफ नोटिफिकेशन का हम डिस्कशन कर रहे हैं। अगर आप फुल नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो आप W W W dot sarkari result dot com पर भी जाकर देख सकते हैं या W W W dot J P S C dot G O V dot I N पर भी जाकर के देख सकते हैं। बात करते हैं आयु सीमा की। झारखंड असिस्टेंस कंजर्वेटर और forest A C F and forest range officer F R O notification 2023 के एज लिमिट की बात करें तो 1 अगस्त 2024 से इसके आयु की गणना की जाएगी, जिसमें न्यूनतम आयु सीमा 21 वर्ष जबकि अधिकतम आयु सीमा 35 वर्ष निर्धारित की गई है। एज रिलैक्सेशन की बात करें दोस्तों तो Jharkhand JPSC assistant conservator of forest ACF and FRO recruitment 2024 के अकॉर्डिंग आपको आयु में छूट भी प्रदान की जाएगी। <clears throat> इसके अलावा दोस्तों JPSC assistant conservator of forest ACF and forest range officer FRO recruitment 2024 के टोटल वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो कुल दो सौ पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें forest range officer means F R O के 170 पद हैं, जिसमें आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो होना चाहिए bachelor degree with list at least one of the subject. जी हाँ दोस्तों, एक चीज़ मुख्य रूप से आपको बता दें कि कुल 248 पदों पर वैकेंसी है, जिसमें 170 पद एफ आर ओ के हैं। इसका टोटल डिटेल्स हम आपको क्लियर करवा देते हैं, आप देख सकते हैं। एलिजिबिलिटी डिटेल्स की हम टोटल बात कर लेते हैं तो 170 पद जो एफ आर ओ के हैं उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। Bachelor degree with at least one of the subject. Bachelor degree आपके पास स्नातक डिग्री होनी चाहिए, लेकिन उसमें से एक सब्जेक्ट आपका एग्रीकल्चर या फिर एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग या एनिमल हस्बेंड्री, इसके अलावा वेटरनरी साइंस या forest, botany, chemistry, zoology, mathematics, physics, statistics, zoology होना आवश्यक है, या फिर इन्वायरमेंटल साइंस होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं engineering degree in civil, mechanical, chemical from any recognise university से होना आवश्यक है। इसके अलावा दोस्तों इसमें मुख्य रूप से हाइट है, जिसमें एक सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए आपकी, फीमेल के लिए एक सौ बावन दशमलव पाँच। इसके अलावा चेस्ट आपका 79 सेंटीमीटर विदाउट एक्सपेंड, बिना फुलाए आपका 79 सेंटीमीटर होना चाहिए। वॉकिंग मेल क्या है, इसमें टहलने के लिए क्या है, मेल को चार घंटे में 25 किलोमीटर टहलना है। जी हाँ, मन चल के जाना है 25 किलोमीटर, और फीमेल को 14 किलोमीटर की दूरी तय करनी है चार घंटे में। Assistant conservator of forest ACF के अठहत्तर पद निर्धारित किए गए हैं दोस्तों, जिसमें bachelor degree with at least one of the subject, वही सेम एज सेम इसमें भी आप मान करके चलें, संपूर्ण क्वालिफिकेशन सेम है दोस्तों। आप देख सकते हैं animal husbandry and veterinary science, botany, chemistry, forestry, geology, mathematics, physics, statistics, zoology, environmental science और ऑनर्स इन रिलेटेड सब्जेक्ट्स और engineering degree in civil, mechanical, chemical from any recognise university in India. Same as same दौड़ है, सेम एज सेम आप माफ़ करें, सेम एज एक दौड़ है। दौड़ का मतलब आप यहाँ पर वॉकिंग है, चलना है आपको चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर, और महिला के लिए चार घंटे में चौदह किलोमीटर की दूरी तय करनी है। इसके अलावा दोस्तों how to fill Jharkhand JPSC ACF and FRO online form 2024, तो इसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे करके रखा है, आप वहां से जाके फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, या फिर आप उनतीस सात दो हज़ार चौबीस से दस आठ दो हज़ार चौबीस के बीच में अपना फॉर्म फिलअप करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स का हेल्प ले सकते हैं। वहाँ से आपको टेक्स्ट के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप हमने संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करा दिया है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इस चैनल पर आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित नई जानकारियाँ, संपूर्ण जानकारियाँ प्रोवाइड कराई जाती हैं, पूरी जेन्युइन तरीके से प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank.